तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी व्याकरण यानी कि Hindi grammar के अंतर्गत प्रत्यय को पढ़ने वाले हैं। इसके ठीक पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को उपसर्ग पढ़ाई थी और उपसर्ग से 20 क्वेश्चन कराई थी, 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ताकि आप लोगों का टेस्ट हो सके कि आप लोग जो पढ़ रहे हैं वो समझ में आ रहा है कि नहीं। ठीक है, तो इसका पहला वाला वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें। लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, पूरा प्लेलिस्ट का लिंक ही डाल दिया गया है। लिंक पर क्लिक करेंगे तो प्रत्येक वीडियो जो Hindi grammar का होगा वो वहीं पर मिलेगा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग प्रत्यय को पढ़ने वाले हैं, यानी कि सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझेंगे, प्रत्यय को समझेंगे और उसके बाद से प्रत्यय का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी कराऊंगी। यानी कि पंद्रह Objective questions तैयार हुआ है प्रत्यय से। ठीक है, पंद्रह Objective questions आप लोगों को कराया जाएगा ताकि आप लोगों का टेस्ट हो सके कि आप लोग को जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है वो समझ में आ रहा है कि नहीं। पंद्रह में से आप लोग कितना Objective questions सही कर पा रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। लेकिन उससे पहले प्रत्यय को समझिए। और हाँ, स्टार्टिंग में कहूँगी कि आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारी वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. समझते हैं प्रत्यय को। प्रत्यय को इंग्लिश में कहा जाता है Suffixe, और अगर बात करें उर्दू में तो उर्दू में जो है ना प्रत्यय को कहा जाता है लाहका। अब यहाँ पर समझिए कि प्रत्यय कहते किसे हैं। जैसे कि उपसर्ग आप लोगों को बताई, वह अक्षर या फिर अक्षरों को अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल दे और एक नया शब्द बना ले, उसे उपसर्ग कहते हैं। ठीक उसी का उल्टा कर दीजिए, यानी कि उपसर्ग का अपोजिट कर दीजिए तो वो हो जाएगा प्रत्यय, यानी कि वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के लास्ट में जाकर जुड़ जाए और उस शब्द का अर्थ बदल दे, एक नया शब्द बना ले, तो उस तरह के अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को कहा जाता है प्रत्यय। एग्जाम्पल लेकर समझते हैं हम लोग। देखिए, पहले मान लीजिए शब्द है कथा, ठीक है, कथा एक शब्द है और कथा के लास्ट में ले जाकर कार जोड़ दिया जाए। कार में का और र, मतलब दो अक्षर है ना, मतलब दो अक्षरों का ये समूह है। वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के लास्ट में जाकर जुड़ जाए, तो कथा के लास्ट में अगर कार ले जाकर जोड़ दिया जाए तो कथाकार एक नया शब्द बन जाएगा। कथा तो आप लोग जानते हैं कहानी, ठीक है, कथा का मतलब क्या होता है कहानी, और कथा के लास्ट में अगर कार ले जाकर जोड़ दिया जाए तो कथाकार हो जाता है, यानी कि कहानी लिखने वाला, कथा लिखने वाला। ठीक है, तो मीनिंग बदल गया ना और एक नया शब्द बन गया कथाकार। तो लास्ट में ये जो कार जुड़ा है ना उसी को कहेंगे प्रत्यय यानी कि Suffixe. उसी तरीके से एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं।
जैसे कि लड़कपन, ठीक है, लड़का और प्लस लास्ट में पन जोड़ दिया जाए तो लड़कपन बन जाता है। तो इसमें जो प्रत्यय है वो क्या है, लास्ट में पन है, यानी कि पन लास्ट में जुड़ा है तब जाकर लड़कपन बना है। तो पन क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। इसी तरीके से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई भी एक शब्द उठा कर दे देगा और कहेगा कि बताइए इसमें प्रत्यय कौन सा है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा। तो यहाँ पर देखिए मैं ढेर सारे प्रत्यय को लिख दी हूँ और ये इम्पॉर्टेंट है प्रत्यय, यानी कि हो सकता है कि इन्हीं में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, तो ज़रा एक बार इसको पढ़ लीजिए, आप लोग को समझा देती हूँ, तब हम लोग Objective Questions की तरफ बढ़ेंगे। I hope आप लोग को प्रत्यय समझ में आ गया होगा। प्रत्यय को इंग्लिश में कहा जाता है Suffixe और उर्दू में कहा जाता है लाहका, यानी कि जो लास्ट में जाकर जुड़ जाए। हालांकि उर्दू में तो आसान है, मैं ट्रिक भी बता देती हूँ, ठीक है, ला से लाहका, ला से लास्ट, और सौ से साबका, सौ से शुरू, यानी कि साबका को हिंदी में कहा जाता है उपसर्ग, ठीक है, तो शुरू में जो जाकर जुड़ जाए उसको उपसर्ग कहा जाता है और जो लास्ट में जाकर जुड़ जाए उसको प्रत्यय कहा जाता है। तो ये प्रत्यय है, यानी कि ये जितने भी हैं ये प्रत्यय है, यानी कि लास्ट में जाकर जुड़ेंगे, और उपसर्ग जो स्टार्टिंग में जुड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए, कार मैं आप लोग को बता दी, कार क्या है, ये एक प्रत्यय है जो कि किसी शब्द के लास्ट में जाकर जुड़कर एक नया शब्द बना लेता है और उसका अर्थ बदल देता है। जैसे कि पहले था कथा और लास्ट में जुड़ गया है कार, तो कथाकार हो गया है। उसी तरीके से मान लीजिए चित्र था, तो चित्र पहला शब्द है और इसके लास्ट में अगर कार जोड़ दिया जाए तो चित्रकार हो गया। चित्र बनाने वाला को क्या कहते हैं, चित्रकार कहते हैं, यानी कि अर्थ बदल गया और एक नया शब्द बन गया चित्रकार। तो इसमें प्रत्यय कौन सा है, तो कार है। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। मान लीजिए ये शब्द उठा लिया श्रेष्ठतम, कहेगा कि श्रेष्ठतम में श्रेष्ठतम में प्रत्यय कौन सा है। ऑप्शन ए में दे देगा श्रेष्ठ, बी में देगा म, सी में दे देगा तम और डी में दे देगा तम, तम तो देगा लास्ट में म के नीचे हल दे देगा, ठीक है। तो बताइए श्रेष्ठतम में जो है वो प्रत्यय कौन सा है, तो देखिए मैं लिख दी हूँ तम, यानी कि श्रेष्ठतम में पहले था श्रेष्ठ और लास्ट में जाकर तम जुड़ गया है, यानी कि यहाँ पर जो प्रत्यय है, Suffixe है, वो है तम, श्रेष्ठतम बना हुआ है, एक नया शब्द बन गया है तम जोड़ने की वजह से। उसी तरीके से मान लीजिए सुंदर है और सुंदर के लास्ट में ले जाकर तम जोड़ दिया जाए तो सुंदरतम एक नया शब्द बन गया, तो सुंदरतम, इसमें कौन सा प्रत्यय है, तो तम प्रत्यय है। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। हालांकि याद कीजिए उपसर्ग को, उपसर्ग में हम लोग स्टार्टिंग में जोड़ रहे थे और प्रत्यय में हम लोग लास्ट में जोड़ रहे हैं। अनमोल, पहले मोल था और स्टार्टिंग में अन जुड़ गया तो अनमोल हो गया, तो अन हो गया उपसर्ग, और यहाँ पर क्या हो रहा है, लास्ट में जुड़ रहा है। कथा था और लास्ट में कार जुड़ गया तो कथाकार हो गया, यानी कि प्रत्यय जो लास्ट में जुड़ता है और उपसर्ग जो शुरू में जुड़ता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पा, बुढ़ापा, मोटापा, इन दोनों लफ्ज़ में इन दोनों शब्द में प्रत्यय कौन सा है? तो पा है। पहले बूढ़ा था और लास्ट में पा जुड़ गया तो बुढ़ापा हो गया। पहले मोटा था, लास्ट में पा जुड़ गया तो मोटापा हो गया, यानी कि उपसर्ग सॉरी प्रत्यय कौन सा है? तो पा है, ठीक है। उसी तरीके से गाड़ी वाला, लिखने वाला, तो पहले था गाड़ी और लास्ट में वाला जुड़ गया तो गाड़ी वाला हो गया। पहले था दूध और लास्ट में वाला जुड़ गया तो दूध वाला। तो वाला क्या है? प्रत्यय है जो कि लास्ट में जुड़कर एक नया शब्द बना ले रहा है। उसी तरीके से लिखना था और लास्ट में वाला जुड़ गया तो लिखने वाला बन गया, तो इसमें प्रत्यय वाला होगा। उसी तरीके से यहाँ पर है ऐतिहासिक और दैनिक। आप लोग देख सकते हैं इतिहास प्लस इक जोड़ दिया गया है लास्ट में, यानी कि ऐतिहासिक में जो प्रत्यय है वो है इक। उसी तरीके से है यहाँ पर दैनिक, इसमें भी जो प्रत्यय है वो इक है। और फिर यहाँ पर देखिए इन, यानी कि पुजारिन, लुहारिन, इन दोनों शब्द में जो प्रत्यय है यानी कि Suffixe वो है इन, ठीक है, लास्ट में इन, पुजारिन। अब क्वेश्चन पूछेगा ना, कोई भी शब्द उठाकर आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे तो जरा उसको पढ़ कर देखिएगा, पढ़ने से पता चलता है कि प्रत्यय कौन सा है। अब आप लोग खुद इसको पढ़ेंगे पुजारिन और लुहारिन, तो समझ में आ रहा है ना कि पुजारिन यानी कि लास्ट में इन जुड़ा हुआ है। उसी तरीके से लुहारिन, लुहार था और लास्ट में इन जोड़ दिए गए लुहारिन, यानी कि जो प्रत्यय है वो है इन, ठीक है। तो पढ़ने से पता चलता है कि प्रत्यय कौन सा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पेटू और बाजारू, पेट और प्लस ऊ जोड़ दिया गया है, पेटू हो गया है। बाजार प्लस ऊ जोड़ दिया गया है, बड़ा वाला ऊ, तो बाजारू हो गया है। यानी कि इन दोनों शब्द में जो प्रत्यय है वो कौन सा है? तो ऊ है, बड़ा वाला ऊ, ठीक है। ध्यान से देख लीजिएगा ऑप्शन को, ऑप्शन में छोटा वाला ऊ भी दे सकता है और बड़ा वाला ऊ भी दे सकता है, तो बड़ा वाला ऊ को टिक करना है। पेटू में बड़ा वाला ऊ है, बाजारू में बड़ा वाला ऊ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा, इसमें प्रत्यय हो जाएगा ऊ, ठीक है। उसी तरीके से लुटेरा प्लस सपेरा, लूट प्लस एरा लुटेरा, सांप प्लस एरा सपेरा, यानी कि इन दोनों शब्द में प्रत्यय कौन सा है? एरा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कोमलता और एकता, पहले कोमल था और लास्ट में ता जुड़ गया, कोमलता हो गया। एक था और लास्ट में ता जुड़ गया तो एकता हो गया, यानी कि इन दोनों शब्द में प्रत्यय कौन सा है, Suffixe क्या है? तो ता है। उसी तरीके से यहाँ पर है मनुष्यत्व, तो लास्ट में पहले पहले मनुष्य था और लास्ट में त्व जोड़ दिया गया तो मनु मनुष्यत्व हो गया है, तो त्व हो जाएगा प्रत्यय। लड़कपन, बालपन, तो लास्ट में देखिए पन जोड़ा गया है, लड़का प्लस पन लड़कपन। उसी तरीके से बाल प्लस पन बालपन, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों शब्द में जो प्रत्यय है वो है पन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लकड़हारा, चूड़ीहारा, तो इन दोनों शब्द में लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है? हारा जुड़ा हुआ है, तो हारा क्या हो जाएगा? प्रत्यय हो जाएगा। झूला, भूला, पहले झूलना, झूलना प्लस आ झूला, उसी तरीके से भूलना प्लस आ भूला, यानी कि लास्ट में आ जोड़ दिया गया है तो आ क्या कहलाएगा? प्रत्यय कहलाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर बहाओ, बचाओ, यहाँ पर क्या है?
आओ उपसर्ग है, सॉरी आओ प्रत्यय है, उपसर्ग तो ये है नहीं, प्रत्यय है ना, क्योंकि लास्ट में जाकर जुड़ रहा है। गलती से अगर उपसर्ग निकल जा रहा है तो उसका मतलब समझिएगा प्रत्यय ही, ठीक है, क्योंकि जुबान है, इंसान ही से तो गलती होती है। तो आओ क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्रत्यय हो जाएगा। बहना प्लस आओ बहाओ, बचना प्लस आओ बचाओ, ठीक है, तो लास्ट में आओ प्रत्यय हो जाएगा। उसी तरीके से घुमक्कड़ और भुलक्कड़, घूमना प्लस अक्कड़ घुमक्कड़, भूलना प्लस अक्कड़ भुलक्कड़। तो इन दोनों शब्द में जो लास्ट में जुड़ा हुआ है वो क्या है, अक्कड़ जुड़ा हुआ है, तो अक्कड़ क्या कहलाएगा, प्रत्यय कहलाएगा। चढ़ाई और लड़ाई, आप लोग देख सकते हैं लास्ट में क्या है, आई है, चढ़ना प्लस आई चढ़ाई, लड़ना प्लस आई लड़ाई, ठीक है, तो लास्ट में आई जुड़ा हुआ है तो आई क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लिखावट, तो लास्ट में लिखना प्लस आवट, लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, आवट जुड़ा हुआ है, तो प्रत्यय क्या हो जाएगा, आवट, ठीक है। टिकाऊ और बिकाऊ, देख सकते हैं लास्ट में आऊ जुड़ा हुआ है, टिकाऊ, टिकाऊ, आप लोग खुद पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि हाँ प्रत्यय क्या होगा उसके अंदर। टिकाऊ यानी कि आऊ लास्ट में हो रहा है, बिकाऊ लास्ट में आऊ यानी कि आऊ क्या है, प्रत्यय है। उसी तरीके से है घबराहट, चिकनाहट, तो घबराहट और चिकनाहट इन दोनों शब्द में आप लोग देख सकते हैं लास्ट में आहट देखने को मिल रहा है, घबराना प्लस आहट घबराहट, चिकना प्लस आहट चिकनाहट, यानी कि लास्ट में आहट जुड़ा हुआ है, तो आहट क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। उसी तरीके से बोली, हंसी, इन दोनों शब्द में जो प्रत्यय है वो है ई, यानी कि बोली लास्ट में ई है, हंसी लास्ट में ई है, यानी कि ई उपसर्ग वो ई प्रत्यय है, यानी कि लास्ट में ई जुड़ा हुआ है। झगड़ालू, दयालु, अब आप लोग देखिए इसमें क्या हो जाएगा, झगड़ना प्लस आलू झगड़ालू, दया प्लस आलू दयालु, यानी कि लास्ट में आलू जुड़ा हुआ है, झगड़ालू और दयालु आलू, ठीक है, तो आलू इसमें प्रत्यय हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, होनहार और करनहार, होनहार और करनहार, इसमें तो डायरेक्ट दिख जा रहा है कि हार जो है ना वो प्रत्यय है। सड़ियल और अड़ियल, ये तो बहुत ही यूनिक टाइप का शब्द है, सड़ियल और अड़ियल, तो इन दोनों शब्द में जो प्रत्यय है वो है ईयल। आप लोग खुद देखिए, सड़ियल लास्ट में ईयल, अड़ियल लास्ट में ईयल, ईयल प्रोनाउंस हो रहा है ना, तो क्या कहेंगे, ईयल एक प्रत्यय है। पुजारी और भिखारी, तो इसमें क्या है, आरी प्रत्यय है, पुजारी और भिखारी, लास्ट में आरी प्रोनाउंस हो रहा है, यानी कि इन दोनों शब्द में आरी प्रत्यय है। उसी तरीके से गवैया और खेवैया, लास्ट में वैया जो है ना वो प्रत्यय हो जाएगा। और फाइनली जो इम्पोर्टेंट ये प्रत्यय थे वो सारा का सारा मैं लिख दी थी बोर्ड पर, आप लोगों को बता भी दी। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर आप लोग कॉन्सेप्ट को समझ गए, प्रत्यय का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आप लोगों को। अब चलिए हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो पंद्रह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है प्रत्यय से, वो मैं आप लोगों को कराती हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके इसी बात पर शेयर कर दें। जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों के व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी चलते हैं वहाँ पर शेयर कर दें, स्टेटस हो सके तो लगा दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग करते हैं।
Are you ready? क्या आप सभी लोग तैयार हैं, एक्साइटेड हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने के लिए? और हाँ, पंद्रह Objective Questions में से जितना आप लोग अपने हिसाब से सही कर पा रहे हैं उतना स्कोर आप अपना कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। और फिलहाल अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और सबसे पहला प्रश्न है कि निंदक में प्रत्यय बताएं। ऑप्शन ए में है अक, बी में है क, सी में है दक और डी में है नदक। ठीक है, यानी कि यहाँ पर आधा ना है। तो बताइए निंदक में प्रत्यय कौन सा है। आप खुद इस शब्द को पढ़िए, निंदक, निंदक यानी कि लास्ट में अक जोड़ा गया है, नींद प्लस अक, निंदक। ठीक है, यानी कि वन का option number A is the correct answer. सही जवाब क्या होगा? अक। अक क्या है? इस शब्द में प्रत्यय है। उसी तरीके से दूसरा प्रश्न देखिए, पठनिया में प्रत्यय बताएं। ऑप्शन ए में है निया, बी में है अनिया, सी में है ठनिया और डी में है निया। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ये बड़ा ही फनी क्वेश्चन है। पठनिया में प्रत्यय इसमें क्या होगा? पठनिया में प्रत्यय, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, अनिया is the correct answer. पठनिया में जो प्रत्यय है वो है अनिया। उसी तरीके से यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है कि इच्छा में प्रत्यय बताना है आप लोगों को। ऑप्शन ए में है आधा चौ है और छा है, बी में है छा, सी में है आ और डी में है चक्षा। तो इच्छा में जो प्रत्यय है ना वो है आ। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट और सवाल नंबर फोर, कौशल में प्रत्यय बताना है। ऑप्शन ए में है शल, बी में है ल, सी में है सल और डी में है अ। तो कौशल में जो प्रत्यय है आप लोग फटाफट बता दें कि इसका सही आंसर क्या होगा। फोर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कौशल में जो प्रत्यय है वो है अ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पाँच नंबर प्रश्न है कि अलंकारिक में प्रत्यय बताएं। ऑप्शन ए में है इक, बी में है रिक, सी में है रीक और डी में है राक। तो अलंकारिक में जो प्रत्यय है ना वो है इक। ठीक है, अलंकारिक लास्ट में इक। आगे बढ़ते हैं। छठा प्रश्न है कि फलित में प्रत्यय बताएं। ऑप्शन ए में है लित, सी में है इत और डी में है सी में है लित और डी में है त। तो फलित में जो प्रत्यय है वो है इत। Option number B is the correct answer. I hope आप लोग बी ही लगाए होंगे। सात नंबर प्रश्न है कि गरिमा में प्रत्यय क्या होगा। ऑप्शन ए में है रीमा, बी में है ये वाला बड़ी वाली री है इसमें रीमा, सी में है ईमा और डी में है माँ। तो गरिमा में जो प्रत्यय है वो है ईमा। उसी तरीके से पंकिल में प्रत्यय बताना है। पंकिल में प्रत्यय है किल, यानी कि option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, नाइन नंबर प्रश्न है कि अप्रत्याशित शब्द में उपसर्ग प्रत्यय अलग अलग कीजिए, यानी कि यहाँ पर आप लोगों को उपसर्ग और प्रत्यय को अलग अलग करना है। ऑप्शन ए में है अप्रतीत, बी में है अप्रत्ययता, सी में है अप्रत्याशित और डी में इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर ए, अ, प्रति और इत। ये जो है ना उपसर्ग और प्रत्यय को अलग अलग कर दिया गया है। दस नंबर प्रश्न है कि जुर्माना में प्रत्यय क्या होगा। ऑप्शन ए में है माना, बी में है आना, सी में है रमाना और डी में इनमें से कोई नहीं। ये बड़ा ही आसान क्वेश्चन पूछ दिया गया है। जुर्माना में जो प्रत्यय होगा वो होगा आना। Option number B is the correct answer. उसी तरीके से पढ़ाई में जो प्रत्यय होगा पढ़ाई में वो होगा आई। Option number C is the correct correct answer. पढ़ना प्लस आई पढ़ाई बन जाता है मिलकर, ठीक है। लड़ाका में प्रत्यय बताएं। लड़ाका, ऑप्शन ए में है आका, बी में है डाका, सी में है ढाका, मतलब ए में है आका, बी में है डाका और डी में है डाका और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो लड़ाका में जो प्रत्यय है ना वो है आका। Option number A is the correct answer. तेरह में है घुसखोर में प्रत्यय क्या होगा। ऑप्शन ए में है सखोर, बी में है खेर, सी में है खोर और डी में इनमें से कोई नहीं। तो घुसखोर में प्रत्यय होगा खोर। Option number C is the correct answer. और लास्ट दो क्वेश्चन है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि पियक्कड़ में प्रत्यय क्या होगा। ऑप्शन में है अक्कड़, बी में है कक्कड़, सी में है अकड़ और डी में इनमें से कोई नहीं। तो पियक्कड़ में ऑब्वियसली बात है अक्कड़ जो है ना ये एक प्रत्यय है। मधुरिमा में प्रत्यय कौन सा है। ऑप्शन ए में है रीमा, बी में है धुरिमा, सी में है ईमा और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो पंद्रह का option number C is the correct answer, Ima is the correct answer, यानी कि ईमा क्या होगा इस सवाल का सही जवाब।
तो फाइनली यहाँ पर हम लोग प्रत्यय का कॉन्सेप्ट समझने के साथ साथ उसका पंद्रह Objective questions भी कंप्लीट कर लिए। आप लोगों का स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा। और जो कुछ भी आप लोगों को आज के इस वीडियो में पढ़ाया गया है, समझाया गया है, अगर समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में एक बार लिख कर बता दीजिएगा कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आई हैं और वीडियो बहुत ही अच्छा लगा है, एकदम एनर्जेटिक था और पावरफुल था। एक बार कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा ताकि हमें भी संतुष्टि मिले। और आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर तो कर ही दिए होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। अब आप लोग इसके नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए, बहुत जल्द इसका अगला वीडियो भी अपलोड होगा। Hindi grammar में जो भी आप लोगों का अगला टॉपिक होगा जो कि आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको पढ़ा दिया जाएगा। बिल्कुल भी आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। तो तब तक के लिए मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।